नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। आज 10 नवंबर 2021 को मार्केट का सेंटीमेंट क्लियरली नेगेटिव नजर आता है। Nifty 50 0.15% नीचे, भले ही हमें रेड क्लोजिंग दिखाई पड़ती है लेकिन एक्चुअली ये पॉजिटिव क्लोजिंग है। जिस प्रकार की हमें ओपनिंग देखने को मिली थी, माहौल बहुत ही ज़्यादा वीक दिखाई पड़ता था, उस प्रकार से 18,000 के ऊपर क्लोजिंग हुई है, तो इसे ऑफ कोर्स पॉजिटिव माना जाएगा। निफ्टी बैंक 0.88% नीचे है, 39,000 का लेवल फिलहाल के लिए इंपॉर्टेंट नजर आता है। निफ्टी मिड कैप के बारे में बात करें, यहाँ पर भी 0.44% की गिरावट नजर आती है। तो nifty 50 नीचे है, निफ्टी मिड कैप नीचे है, इसके बावजूद एडी रेशियो आपको बहुत ज़्यादा खराब नजर नहीं आता। भले ही एडी रेशियो फिलहाल डिक्लाइन के फेवर में है, लेकिन जिस प्रकार से इंडाइसेस में गिरावट हुई है उस प्रकार से ओवरऑल मार्केट इतनी ज़्यादा वीक नज़र नहीं आती है। ऊपर जाने वाले स्टॉक्स भी अच्छे खासे संख्या में दिखाई पड़ते हैं। कमोडिटी के बारे में बात करें तो क्रूड ऑयल 0.3% ऊपर है, नेचुरल गैस में 2% से ज़्यादा की गिरावट है, गोल्ड और सिल्वर हमें स्लाइटली नेगेटिव में ट्रेड करते हुए नजर आते हैं। करेंसी के बारे में बात करें तो यूएसडी आईएनआर में रुपी हमें वापस वीक होता हुआ नजर आया, तो ऑफकोर्स ये अच्छी बात नहीं है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो ओवरऑल फिलहाल कोई डायरेक्शन ग्लोबल इंडाइसेस में दिखाई नहीं पड़ता है, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे, यही सब हमें चलता हुआ नजर आता है। निफ्टी के इंट्राडे चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि शुरुआत अच्छी देखने को नहीं मिली, गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद आपको 5 मिनट तक गिरावट कंटिन्यू रहती हुई नजर आई और बाद में एक आध घंटा आपको साइडवेज मूवमेंट देखने को मिला और ये साइडवेज मूवमेंट आपको 12-1 बजे तक कंटिन्यू रहता हुआ भी नजर आया। तो 17,900 का लेवल बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह नजर आया, ये हमें क्लियरली दिखाई पड़ गया एक दो घंटे के बाद। तो उसके बाद सरप्राइजिंगली 1 बजे के बाद हमें गिरावट की जगह पर बाइंग देखने को मिली है, तेजी देखने को मिलती है मार्केट में। एक बजे इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि एफ आई आई जनरली इसी टाइम पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और वहां पर आपको वापस एक डायरेक्शन देखने को मिल जाता है। एक बजे डेढ़ बजे के आसपास वापस हमें मार्केट में बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, चाहे वो अप साइड पे हो या फिर डाउन साइड पे। अभी कंटिन्यूसली एफ आई आईज अभी माल बेचते आ रहे हैं, तो एक्सपेक्टेड है कि भाई अभी भी शायद माल बेच सकते हैं, लेकिन फिलहाल हमें बाइंग होती हुई नजर आ रही है। तो आज एफ आई आईज ने शायद माल खरीदा होगा, शायद हमें बाइंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि शायद इसीलिए क्योंकि लास्ट में वापस हमें थोड़ी सी गिरावट भी दिखाई पड़ती है। 18,000 के ऊपर क्लोजिंग हुई है, ये ओवरऑल एक पॉजिटिव बात है। Nifty 50 के चार्ट पर, डेली चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि ये न्यूट्रल व्यू ही फिलहाल तो दिखाई पड़ता है। न्यूट्रल व्यू ही कंडीशन, अ, कंटिन्यू रखना चाहिए। 20 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर है, ये पॉजिटिव है। आर एस I 53.2 है, आर एस I से भी क्लियरली पता चलता है कि मार्केट फिलहाल हमें न्यूट्रल ज़्यादा होती हुई नजर आई है, ना ज़्यादा बुलिश है ना ज़्यादा बियरिश है, फिलहाल न्यूट्रल व्यू ही हमें कंटिन्यू रखना चाहिए।
मिड टर्म के लिए फिलहाल यहाँ पर आपको अगर मूविंग एवरेजेस का सहारा लेना है तो उस प्रकार से मार्केट का व्यू ओवरऑल तो अभी तक बुलिश ही चल रहा है, बियरिश होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से जिस प्रकार का प्राइस एक्शन दिखाई पड़ता है, जिस प्रकार का साइडवेज मूवमेंट ऊपर के साइड से जो प्राइस रिजेक्शन दिखाई पड़ता है, उस प्रकार से हमें slightly neutral to bullish view आप ले सकते हैं। 18,000 के ऊपर है तब तक आपको 18,300 के लेवल्स दिखाई देने के चांसेस दिखाई पड़ते हैं और बाकी तो ये न्यूट्रल व्यू भी कंटिन्यू रखना चाहिए। न्यूज़ के बारे में बात करें तो बैंक ऑफ बड़ौदा के रिजल्ट्स आए हैं, प्रॉफिट हमें 25% ऊपर जाता हुआ नजर आता है, एसेट क्वालिटी भी सुधरती हुई नजर आई है, उसके बावजूद स्टॉक में हमें गिरावट दिखाई पड़ती है क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी आ चुकी थी और जनरली ऐसा ही होता है, अगर रिजल्ट अच्छे भी आते हैं लेकिन अगर उससे पहले तेज़ी आ गई है तो स्टॉक में गिरावट ही देखने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इंडिया सीमेंट्स के भी रिजल्ट आए हैं, 69% की गिरावट देखने को मिली प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में। रीज़न है कॉस्ट प्रेशर, मार्जिन्स पर आपको इंपैक्ट देखने को मिलता है। भारतीय एयरटेल ओरेकल ने अपने पार्टनरशिप को एक्सपांड किया है टू ऑफर क्लाउड सॉल्यूशंस, तो बहुत ही अच्छी बात है। भारतीय एयरटेल आपको क्लियरली यहाँ पर बुलिश नजर आता है। फिलहाल जो इतने सालों से कंसोलिडेशन देखने को मिला है, इस कंसोलिडेटिंग रेंज से बाहर निकलता हुआ नजर आया है। एवेन्यू सुपरमार्ट ने डीमार्ट ने बेंगलुरु में 88 करोड़ में रिटेल स्पेस को खरीदा है, तो डीमार्ट के लिए अच्छी बात है। डीमार्ट बेहतरीन कंपनी है, लेकिन फिलहाल जिस प्रकार के वैल्यूएशन दिखाई पड़ते हैं, क्रेजी वैल्यूएशन चलते हुए नजर आते हैं। एलटीटीएस ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ पार्टनरशिप की है to offer industrial to industrial IoT based smart solution, तो एलटीटीएस के लिए एक पॉजिटिव बात है। एलएनटी ग्रुप की एक और बेहतरीन कंपनी हमें दिखाई पड़ती है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.